तो 36 गड़ में BJP ने की नई घोशना जी हाँ आप सभी को बताना चाहता हूँ कि कल 24 जन्वरी को विश्णु देसाय सरकार के द्वारा कैबिनेट का बैठक हुआ कैबिनेट बैठक करते ही सिर्फ अब 10 दिनों में जो है किसानों का बैंकों का जो है करजा माप होने वाला है अगले आने वाले 10 दिन जो होगा वो आप लोगों के लिए काफी जादा इंपॉर्टन्ट होगा बहुत ही महतुपूर्ण आप सभी के लिए आने वाले 10 दिन होने वाले हैं और अगले 10 दिनों में 36 गड़ के सभी किसानों का प्रतिक किसानों का प्रतिक बैंकों का कर्जा माप होगा और 31 सो रुपे प्रतिक उंटल की तर से आप सभी किसानों के बैंक अकाउंट में पूरे के पूरे पैसों के रासे आप सभी किसانों के bank account में जो है transfer होने वाले हैं जो कि आप सभी के लिए सबसे बड़ी चीजे देखने को मिल पाथे हैं इसके अलावा अगर हम बात करें तो, 10 दिनों में 36गर्णे, सभी किसانों का सिर्फ 10 दिनों में किसانों का बैंकों का जो है करज है, माप होगा आप लोगों को बताना चाहता हूँ बारती जंता पार्टी के सरकार के दोरा एक बार अगर आप लोगों से जवादे कर दिये जाते हैं एक बार जो आप लोगों के लिए खोशना पत्रे रिलिस किये जाते हैं मतलब उन सभी वादों को पूरा करने के लिए उन सभी घोशना पत्रों को उन सभी मेनुफेश्टों को पूरा करने के लिए BJP गवर्मेंट जो है जीजान लगा देती है और उन सभी शंकल पत्रों को जो आप लोगों के लिए जो गैरेंटी हैं, जो मोदी की गैरेंटी है मोदी की गैरेंटी को पूरा करने के लिए बीजेपी की सरकार भारती जंता पार्टी की गवर्वन्ट जो है प्रतिबद है आप बिलकुल भी परसान मत होए आप सभी के लिए जो मोदी की गैरेंटी है जो मोदी की वादे है उन सभी वादों को पूरा किये जाएंगे थोड़ा सा टाइम लगता है थोड़ा सा समय लगता है सभी चीजों को रिजॉल होने में सभी चीजों को सही होने में लेकिन आप सभी के लिए भारती जंता पार्टी की सरकार के दोरा यकिन मानिये आप लोगों सिखिया हुआ एक भी वादा ऐसा नहीं होगा जो वादे आप लोगों के लिए पूरा न के जा रहे हैं और आने वाले 10 दिन जो होगा आप सभी के लिए 36 गड़ के सभी किसानों के लिए बहुत ही जादा खाश होने वाला हैं क्योंगि आने वाले 10 दिनों में 36 गड़ के सभी किसानों के लिए सबसे बड़ी चीजे होने वाली हैं 36 गड़ के सभी किसानों के लिए सबसे राद भरी वाली खबर होने वाला है और आने वाले 10 दिनों में सिर्फ 36 गड़ के सभी किसानों का सभी बैंकों का जो है करजा माप होने वाला है क्योंकि कर्ज के वज़े से बहुत से किसान जो रहते हैं वो बहुत जादा परिशान रहते हैं उन सभी किसानों को यही चीज लगा रहते है कि किस तरह से आखिर कर हमारा बैंक का कर्जमाब हो पाएगा किस तरह से आखिर कर हमारा बैंक का लोन चूट हो पाएगा किस तरह से आखिर हम जो है सभी चीज़ों को ठीक कर पाएंगे किस तरह से आखिर कर हम जो है सभी चीज़ों को मैनेज कर पाएंगे इन सभी चीज़ों के बारे में जो है सोचते रहते हैं तो मैं आप सभी को ही बता देना चाहता हूँ कि अब आप लोगों को किसानों के बैंक अकाउंट में, पूरे के पूरे पैसो किरासी आप सभी किसानों के बैंक अकाउंट में, पूरे के पूरे पैसो किरासी ट्रांसफर कर दिये जाएंगे, और 24 जनवरी कैबिनेट वेठक आप सभी के लिए काफी जाद होने वाला है, आप सभी के लिए बहुत नहीं अपडेट आप से भी के लिए कहीं ने कहीं सबसे ज़्यादा जरूरी हो जाता है आप से भी के लिए कहीं ने कहीं बहुत ज़्यादा स्वेसल होते है इसके अलावा भी अगर हम बात करें students के लिए भी तो जितने भी बेरुजगार student है जो बेरुजगारी के दौर से गुजर रहे हैं उन सभी students के लिए भी एक लाग भरती जो है आप लोगों के लिए आने वाली है एक लाग नए vacances आने वाले टाइम में एक लाग post अभी आप सभी को जो है देखने को मिल पाएगा तो जितने भी घोशना पत्र है जितने भी अपडेट है जितने भी चीज़े जो आप सभी के लिए निकल कराएंगे वो definitely जो है सबसे ज़्यादा जरूरी हो जाता है आप सभी के लिए बहुत जादा मात उतने ही जादा जलूरी हो जाता है उतने ही जादा महत्तुपण आप सभी को देखने को मिल पाते हैं तो 24 जनुरी को विश्नु देसाई काबिनेट का बैठक होगा और जैसे ही 24 जनुरी को विश्नु देसाई काबिनेट का बैठक होगा उसके अगले सिर्फ दस दिनों में किसानों का संपूर्ण पूरे के पूरे सभी किसानों का बैंकों का जो एक कर्जा माफी देखने को मिल पाएगा तो अब आप लोगों को बिलकुल किसी भी तरह से कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं आप सभी के लिए भारती जंता पार्टी के गवर्मेंट्स के दौरा, आप सभी के लिए भारती जंता पार्टी के सरकार के दौरा, बहुत ही मतुपूर्ण फैसले, आप सभी के लिए जा रहे हैं, एक के बाद एक आप सभी के लिए काम किया जा रहे हैं, जितने भी अपडे बीजेपी सरकार के द्वारा बीजेपी गॉर्वर्मेंट्स के द्वारा आपसे भी किसानों का बैंकों का जो एक अर्जब आपी कर दिये जाएंगे। मैंने कई वीडियोस में भी आपको बोला ही है कि बीजेपी गवर्मेंट्स के दोरा थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा समय जरूर लगता है, लेकिन उन सभी वादों को उन सभी घोशना पत्रों को पूरा करने का काम आप सभी के लिए बीजेपी सरकार के दोरा, किये जाते हैं, जो मोदी की गवर्मेंट्स के दोरा किये जाते हैं, जी हां डिफिनेटली आप से भी सिखिया हुआ हर एक वादा जो है अवस्चरुप से पूरा होगा, क्योंकि कोई भी चीज हो, तो एक ही बार में पूरा हो जाए, वो सभी वादे, वो सभी गोशना पत् ये चीजे तो बिल्कुल किसी भी तरह से मुम्किन नहीं नहीं हो पाता है, तो आपको उसके लिए काम करना पड़ता है, उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ता है, उसके लिए आपको हार्डवा करना पड़ता है, तो अगर आप अच्छे से हार्डवा करते हैं, अगर आ आप सभी गिसानों के बैंक खातों में पूरे के पूरे पैसो के रासी ट्रांसफर होने वाला है तो इसी तरह से मेरे चैनल पर आप सभी को काफी महत तुपो नई नई वीडियो जो है इसी तरह से आप सभी को एक के बाद एक मिलते रहेंगे bell notifications को on करके रख लेना bell notifications को on करके रखने से ये फायदा होता है कि जब भी मैं वीडियो से upload करूँगा ना तो आप लोगों को जानकारी जो है update सबसे पहले जो है मिल पाएगा यह अब जितने भी जानकारी जितने भी update मैंने आपको बताया सबी जानकारी अपडेट आपको पसंद आया हो अगर मेरे द्वार अदी के हुई सबी जानकारी अपडेट पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर नया है हो तो चैनल को जो है सब subscribe कर लेना साथ में bell notifications को आपको on करके रख लेना एंड वीडियो को जितना जादा होशा के शेयर करना जितना जादा होशा के सभी लोगों तक पहुचा दीजए सभी लोगों तक वीडियो को फैला दीजए जिसे की सभी लोगों तक वीडियो जो है देखने को मिल पाए thank you so much मिलते है ने वीडियो